कैसे हैं आप दोस्तों, मैं हूं कबीर। दोस्तों मेरे पास दो बहुत ही हिट फ़ोनों में से एक फ़ोन है। एक है vivo का T2x जो कि बहुत ज़बरदस्त फ़ोन आता है तेरह हज़ार रुपये के बजट में। दूसरा फ़ोन है जो samsung का बिल्कुल लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च हुआ है, Samsung F15 5G। इसका प्राइस है दोस्तों चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये। हज़ार रुपये का डिस्काउंट है तो तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का हमें कॉस्ट कर रहा है। कंपेयर करेंगे इन दोनों फ़ोनों का, देखेंगे इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा ज़्यादा बढ़िया फ़ोन है। पाँच सौ रुपये का दोनों फ़ोनों में फ़र्क है जो कि बहुत छोटा फ़र्क है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों वीडियो एंड तक देखिएगा और चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बॉक्स पे जो एमआरपी मिलती है samsung के सत्रह हज़ार रुपये और vivo के बॉक्स पे जो एमआरपी है उन्नीस हज़ार रुपये। अनबॉक्स कर लेते हैं। सबसे पहले vivo का फ़ोन देखते हैं क्या कुछ है फ़ोन के साथ। ऊपर रखा मिलता है हमें बहुत बढ़िया सी पैकिंग में रहा फ़ोन, गोल्डन कलर में हमने इसको मंगाया। डिटेल लुक हम इसका बाद में देखेंगे। अंदर की तरफ रखे मिलता है हमें कुछ यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए, काफ़ी मोटे से यूज़र मैनुअल है बॉक्स के अंदर। उसके बाद दोस्तों रखा मिलता है हमें ट्रांसपेरेंट सा कवर, क्वालिटी वगैरह काफ़ी बढ़िया है इस कवर की। फिर रखा मिलता है हमें यहाँ पे एक चार्जर, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग ये फ़ोन सपोर्ट करता है। वाइट कलर का ये चार्जर है vivo की ब्रांडिंग के साथ और यूएसबी कनेक्टिविटी मिलती है हमें। इसकी क्वालिटी वगैरह काफ़ी बढ़िया है दोस्तों इस चार्जर की और फिजिकली लुक वगैरह भी बहुत बढ़िया है। फिर मिलती है रखी हुई data cable, type C to USB connectivity है इस केबल की, क्वालिटी वगैरह काफ़ी बढ़िया और लेंथ वगैरह भी बहुत ही अच्छी है। फिर रखा मिलता है हमें ये सिम इजेक्टर टूल। ओपन कर लेते हैं samsung का बॉक्स। रखा मिलता है हमें यहाँ पे सबसे पहले एक मिनी बॉक्स, यहाँ लगा हुआ सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए, काफ़ी सही से यूज़र मैनुअल है। फिर रखी मिलती है C to C cable, quality वगैरह दोस्तों इस केबल की बहुत ही बढ़िया है। चार्जर हमें साथ में नहीं मिलता। एंड में रखा मिलता है यहाँ पे हमें फ़ोन, काफ़ी बढ़िया सी पैकिंग में रैप फ़ोन है। डिजाइनिंग की बात करें तो दोनों फ़ोनों के जो कलर्स हैं काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। लाइट वगैरह पड़ने पे इनके अंदर रेनबो शेड्स वगैरह भी आ रहे हैं। उसके अलावा दोस्तों गोल्डन कलर जो है vivo के अंदर बहुत ज़्यादा ब्राइट लग रहा है। स्क्रैचेस वगैरह आने के चांसेस थोड़े से कम vivo पे हैं क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है पूरा मैट फिनिश में, लेकिन samsung का जो डिज़ाइन है पूरा ग्लॉसी के अंदर है। इस पर स्क्रैचेस वगैरह आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा दोस्तों मॉड्यूल की बात करें, बैक पे तीन कैमरे मिलेंगे samsung में और दो कैमरे मिलेंगे vivo में। दोनों फ़ोनों के बैक पे प्लास्टिक का डिज़ाइन दिया गया है, ग्लास फिनिश या लेदर फिनिश का डिज़ाइन हमें इन दोनों फ़ोनों में नहीं मिलेगा। दोनों फ़ोनों में कलर्स वगैरह भी काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे आपको, ब्लैक वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों वेट वगैरह की बात करें तो 184 ग्राम का वेट है vivo का, काफ़ी लाइट वेट है vivo का फ़ोन। और samsung का जो वेट है यहाँ पे 217 ग्राम का है जो कि काफ़ी ज़्यादा है vivo के कंपेयर में। दोनों में इन हैंड फील काफ़ी बढ़िया है, लेकिन vivo का फ़ोन थोड़ा सा हल्का है और ग्रिपिंग वगैरह भी काफ़ी बढ़िया मिलेगी इसमें, कर्व शेप के अंदर मिलेगा यहाँ पे। लेकिन इन हैंड फीलिंग वगैरह की बात करें तो वो दोनों फ़ोनों में आपको बहुत बढ़िया मिलने वाली है। इन दोनों में से आप कोई फ़ोन ले, आपको फ़ोन के अंदर जो इन हैंड फील मिलेगी वो बहुत अच्छी मिलेगी। इन दोनों फ़ोनों में से किसका कलर आपको दोस्तों ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चले ऑन कर लेते हैं अपना फ़ोन और देख लेते हैं कुछ डिटेल इनके इंटरनल स्पेसिफिकेशन। और दोस्तों स्पीड वगैरह भी चेक करेंगे। यहाँ पे दोनों फ़ोन हमारे ऑन हो रहे हैं और vivo का फ़ोन थोड़ा सा जल्दी ऑन हो गया samsung के कंपेयर में। एप्लीकेशन वगैरह भी यहाँ पे जल्दी से लोड हो गए, स्क्रोलिंग वगैरह भी स्टार्ट हो गई होनी। उसके अलावा samsung का फ़ोन भी ऑन हो गया। लेकिन यहाँ पे जो स्पीड की बात करें रीस्टार्ट या ऑन ऑफ की, तो यहाँ पे vivo के अंदर आपको ज़्यादा फास्ट मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों फ़ोनों के अंदर आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलेगा। samsung के अंदर जो प्रोसेसर है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी वन हंड्रेड प्लस है और vivo के अंदर जो आपको प्रोसेसर मिलेगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी ट्वेंटी प्रोसेसर मिलेगा। यहाँ पर ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर samsung के फ़ोन के अंदर मिलता है, जिसकी आपको स्पीड वगैरह भी ज़्यादा अच्छी मिलेगी vivo से।
उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको गेमिंग वगैरह के लिए अगर फ़ोन चाहिए तो samsung के फ़ोन में ज़्यादा बढ़िया हो जाएगी vivo के फ़ोन के कंपेयर में, क्योंकि यहाँ पे परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी है samsung की। लेकिन अगर आप यहाँ पे जनरल यूज़ करते हैं, आपको ज़्यादा गेमिंग वगैरह नहीं करनी, सिर्फ सोशल मीडिया वगैरह यूज़ करते हैं, तो आपको दोनों फ़ोनों के अंदर परफॉर्मेंस बहुत अच्छी मिलने वाली है, क्योंकि दोनों फ़ोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है। उसके अलावा दोस्तों इंटरनल रैम और स्टोरेज वगैरह की बात करें तो दोनों फ़ोनों के अंदर आपको यहाँ पर रैम जो मिलेगी 6 जी बी रैम मिलेगी। 6 जी बी आप चाहें तो और अपग्रेड कर सकते हैं, दोनों फ़ोनों में रैम एक्सपेंड करने का ऑप्शन है, two G B, four G B, जिस हिसाब से आप चाहें तो एक्सपेंड कर सकते हैं। और दोनों फ़ोनों में जो मैक्सिमम रैम अपग्रेड हो जाएगी वो 6 जी बी हो जाएगी, तो आपको ट्वेल्व जी बी की परफॉर्मेंस मिलेगी इन दोनों फ़ोनों के अंदर। इंटरनल स्टोरेज वगैरह की बात करें तो वन ट्वेंटी एट जी बी का आपको स्टोरेज मिलेगा vivo के अंदर भी और samsung के अंदर भी। चेक कर लेते हैं यहाँ पे दोनों कंपनीज ने कितना डिटेक्ट करके दिया है। तो samsung के अंदर लगभग आपको बीस जी बी कट के मिलेगी एक सौ अट्ठाईस जी बी में, और यहाँ पे vivo के अंदर भी आपको लगभग बीस जी बी कट के मिलेगी एक सौ अट्ठाईस जी बी में। तो यहाँ पे इंटरनल मेमोरी तो दोनों ही कंपनियां हमें सेम यूज़ करने के लिए दे रही हैं, लगभग आपको एक सौ आठ जी बी यूज़ करने के लिए मिलेगी। सॉफ्टवेयर वगैरह की बात करें तो यूज़र इंटरफेस दोनों फ़ोनों का काफ़ी बढ़िया है। और एंड्रॉइड की बात करें तो यहाँ पे 14 वर्जन मिलेगा हमें samsung में और 13 वर्जन मिलेगा हमें vivo के अंदर। vivo के अंदर आपको सॉफ्टवेयर की थोड़ा सा इशू मिलेगा, यहाँ पर एंड्रॉइड का थोड़ा सा पुराना वर्जन दिया गया है। उसके अलावा दोस्तों बात करें इनके डिस्प्ले की तो डिस्प्ले क्वालिटी दोनों फ़ोनों की काफ़ी बढ़िया है, ब्राइटनेस वगैरह भी काफ़ी अच्छी है दोनों फ़ोनों में। लेकिन आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी यहाँ पे samsung में और I P S L C D display मिलेगी vivo के अंदर। तो एमोलेड स्क्रीन ज़्यादा ब्राइट होती है एल सी डी के कंपेयर में, तो ज़्यादा ब्राइटनेस यहाँ पे samsung वाले फ़ोन में। और डिस्प्ले साइज़ वगैरह की बात करें तो 6.5 इंच का डिस्प्ले है samsung का और 6.6 इंच का डिस्प्ले साइज़ है यहाँ पे vivo वाले फ़ोन का। तो vivo में थोड़ी सी हमें डिस्प्ले बड़ी मिलेगी, लेकिन कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं है, दूर से देखने में कोई इतना पता नहीं लग रहा, पास से देखेंगे तो ही पता लगेगा। उसके अलावा इनके डिज़ाइनिंग वगैरह की बात करें तो ये नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है। और साइड बेजल्स वगैरह की बात करें तो samsung में थोड़े से बेजल्स ज़्यादा है vivo के कंपेयर में, vivo में थोड़े से बेजल्स वगैरह कम है। नीचे की चिन वगैरह की बात करें तो वो दोनों फ़ोनों में एक जैसी है। उसके अलावा दोस्तों ये जो नॉच वाला डिज़ाइन है सिर्फ samsung और vivo ही बेच सकते हैं, कोई और कंपनी ऐसा डिज़ाइन देगी तो आप समझ लो उनका फ़ोन फ्लॉप ही हो जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ samsung में ही गट्स है ऐसा डिज़ाइन बेचने के लिए। दोस्तों बात करें इनके रिफ्रेश रेट वगैरह की तो दोनों फ़ोनों में काफ़ी बड़ी कमी मिलेगी, इनके प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा है, उस हिसाब से भी यहाँ पे vivo के अंदर सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और यहाँ samsung में तो नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। तो यहाँ पे रिफ्रेश रेट और डिस्प्ले की ब्राइटनेस वगैरह samsung में ज़्यादा बढ़िया मिलेगी आपको vivo के कंपेयर में। इसके अलावा दोनों फ़ोनों में फुल एच डी प्लस का सपोर्ट मिलता है, तो ये एक बड़ी एडवांटेज मिल जाती है। बैटरी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे छः हज़ार एम एच की बैटरी है samsung के फ़ोन में और vivo के फ़ोन में यहाँ पे पाँच हज़ार एम एच बैटरी है। उसके अलावा samsung का जो फ़ोन है पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, vivo का जो फ़ोन है वो अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे बैकअप वगैरह और फास्ट चार्जिंग के हिसाब से samsung का फ़ोन ज़्यादा अच्छा है। लेकिन samsung के फ़ोन में एक कमी हमें और मिलेगी, इसके साथ चार्जर नहीं आता, वो हमें अलग से ख़रीदना पड़ेगा, जिसकी कॉस्ट लगभग पंद्रह सौ रुपये। तो ये एक एडिशनल कॉस्ट पड़ जाती है फ़ोन में। दोस्तों बात करें इन दोनों की फिजिकली लुक की तो नीचे की तरफ मिलेगा हमें यहाँ पे speakers, type C port, mic और थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिलेगा दोनों फ़ोनों के अंदर। ऊपर की तरफ दोनों फ़ोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया और vivo में सिम लगाने का स्पेस भी ऊपर की साइड में मिलेगा। राइट साइड पे मिलेगा हमें दोनों फ़ोनों में fingerprint sensor, on off button, volume controls keys. Fingerprint की स्पीड वगैरह दोनों फ़ोनों में काफ़ी बढ़िया है। लेफ्ट साइड पे मिलेगा यहाँ पर samsung के अंदर सिम लगाने का स्पेस, ये दोनों फ़ोनों की सिम ट्रे।
इन दोनों फ़ोनों के अंदर आप मेमोरी कार्ड के साथ सिम नहीं लगा सकते, हाइब्रिड फ़ोन है। कैमरे की बात करें तो samsung के बैक पे तीन कैमरे हैं और vivo के बैक पे दो कैमरे हैं। मेन कैमरा जो हमें samsung में मिलेगा 50 मेगापिक्सल का मिलेगा, सेकंड कैमरा 5 मेगापिक्सल का मिलेगा अल्ट्रा वाइड एंगल के साथ। उसके अलावा दोस्तों थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और एक फ्लैश लाइट मिलेगी। फ्रंट कैमरा हमें इसके अंदर 13 मेगापिक्सल मिलेगा, क्लियरिटी वगैरह भी चेक कर लेंगे। vivo के अंदर मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और एक फ्लैश लाइट मिलेगी, इसकी क्लियरिटी भी चेक कर लेंगे दोस्तों। फ्रंट कैमरे की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा vivo के अंदर। ये दोस्तों दोनों फ़ोनों की कैमरे क्लियरिटीज़ हैं। उसके अलावा नीचे की तरफ दोनों फ़ोनों के अंदर हमें मोड्स वगैरह भी मिलेंगे। पोर्ट्रेट मोड दोनों फ़ोनों में मिलेगा, नाइट मोड vivo मिलेगा, फन मोड samsung में मिलेगा। तो मोड्स वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा हैं दोनों फ़ोनों के अंदर। वीलॉग मोड भी मिलेगा हमें vivo के अंदर। यहाँ पे vivo के अंदर मोड्स वगैरह ज़्यादा दिए हुए हैं कैमरे में, इनहेंस वगैरह भी आप ज़्यादा vivo के अंदर कर सकते हैं कैमरा। इसके अलावा यहाँ पे लाइव फोटो और स्लो मोशन वगैरह का भी ऑप्शन है vivo के फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे अगर मोड्स वगैरह की बात करें तो vivo के अंदर ज़्यादा बेहतर दिए हुए हैं, इससे कैमरा क्लैरिटी वगैरह भी और भी इन्हेंस हो जाती है फ़ोन के अंदर। दोस्तों जूमिंग वगैरह की बात करें तो दोनों फ़ोनों में हमें टेन एक्स जूम मिलेगा। जूम करने के बाद दोनों फ़ोनों में पिक्चर्स वगैरह फटने लगे हैं, तो इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं है। यहाँ पे काफ़ी सारे फिल्टर्स वगैरह भी मिलेंगे, विविड, ब्लैक एंड वाइट और ज़्यादा कलरफुल वगैरह ऑप्शन भी आपको मिल जाएंगे। ये दोनों फ़ोनों की कैमरा क्लियरिटी है। मुझे यहाँ पर थोड़ी सी कैमरा क्लियरिटी ज़्यादा अच्छी लगी vivo के फ़ोन की, क्योंकि इसके अंदर मोड्स वगैरह भी ज़्यादा अच्छे हैं और आप कैमरे को अपने हिसाब से इन्हेंस कर सकते हैं। डिटेलिंग वगैरह भी काफ़ी बढ़िया है। वैसे यहाँ पे दोनों फ़ोनों के कैमरे काफ़ी अच्छे, लेकिन मुझे ज़्यादा अच्छा यहाँ पे कैमरा vivo का लगा, डिटेलिंग वगैरह ज़्यादा अच्छी लगी और पिक्चर क्वालिटी वगैरह पिक्सल्स वगैरह भी ज़्यादा अच्छे मुझे vivo के लगे। आपको दोस्तों इन दोनों फ़ोनों में से किसकी पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन हमारे 5G सपोर्ट करते हैं। सारी चीज़ें देखने के बाद यहाँ पे vivo के अंदर और samsung के अंदर मुझे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगी इनके डिस्प्ले डिज़ाइनिंग वगैरह की लगी। ये नॉच का डिज़ाइन तो अब ख़त्म ही हो जाना चाहिए, लेकिन vivo के अंदर भी काफ़ी फ़ोनों के अंदर अभी भी अवेलेबल ही है और samsung तो आप समझ ले ए थर्टी फोर, ए फिफ्टीन वगैरह में भी दे रहा है, जो कि काफ़ी महंगे फ़ोन्स हैं। उसके अलावा चार्जर भी samsung के फ़ोन में हमें नहीं मिलता, इससे पंद्रह सौ रुपये की एक्स्ट्रा कॉस्ट बढ़ जाती है फ़ोन के अंदर। मिड रेंज के अंदर सिर्फ samsung ही एक ऐसी कंपनी है जो आपको चार्जर नहीं देती फ़ोन के साथ, और लगभग सारी कंपनियां अभी फ़िलहाल तो चार्जर दे ही रही हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मुझे एक कमी ये लगी कि इनके बैक पे जो डिज़ाइनिंग वगैरह वो है तो बहुत अच्छी, लेकिन इस पर डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। स्क्रैचेस वगैरह बहुत जल्दी आ जाएंगे samsung के फ़ोन पे। vivo के फ़ोन पे इतनी जल्दी नहीं आएंगे, लेकिन samsung का फ़ोन आपने बिना कवर के चलाया तो बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस हैं। और मुझे दोस्तों vivo के अंदर ये कमी लगी, इसके साथ फास्ट चार्जर नहीं दिया गया, एटीन वाट का चार्जर मिलेगा जो कि इतना ज़्यादा फास्ट नहीं होता। उसके अलावा प्रोसेसर वगैरह भी थोड़ा सा यहाँ पे samsung से कम मिलेगा आपको vivo के अंदर। वैसे दोस्तों दोनों फ़ोन ही काफ़ी बढ़िया है, लेकिन अगर आपको samsung के अंदर डिस्काउंट मिल जाए तो दोनों फ़ोनों के अंदर सिर्फ पाँच सौ रुपये का फ़र्क है। मेरी रिकमेंडेशन आपको ये रहेगी कि आप यहाँ पे samsung का फ़ोन लें vivo के कंपेयर में। आपको दोस्तों इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपेरिजन के साथ।